नमस्कार, dailynews360.com में आपका स्वागत है विधान सभाद चुनाओं में सफलता का स्वाद चख चुके कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी अपनी बहन प्रियंका के साथ इस चुनाओी समर में मोधी के सामने चुनाओती बन कर खड़े हैं लेकिन उनकी असली परिक्षा अमेठी और वाइनाड के साथ साथ पुरुवत्तर के राज्यों में भी होगी दरसल एक वक्त था जब पुरुवत्तर कॉंग्रेस का गढ़ हुआ करता था लेकिन आज कॉंग्रेस का ग्राफ यहां हासिये पर पहुँच चुका है यहां की 25 लोगसभा सीटे चुनावी समीकरन की बिगाडने के लिए काफी है पुरुवत्तर के इन राज्यों में असम का रोल सबसे बड़ा है यह राज्ये खुद में 14 लोगसभा सीट समेटे हुए है इन सीटों में सबसे दिल्चस्प है करेमगंज की सीट कहने को तो यहां 56 प्रतिसत से ज्यादा मुसलिम अबादी है लेकिन आस्चारी की बातिया है कि यहां आज तक कोई मुसलिम उमिद्वार नहीं जीता है फिलहाल इस सीट पर EIUDF का कबजा है बात करते हैं सीट के इतिहास की तो इस सीट पर पहली बार लोगसभा चुनाओं 1972 में हुए यह सीट सुरू से ही कॉंग्रेस के प्रभाव वाली रही है वे इसलिए क्योंकि जब पहली बार यहां लोगसभा के चुनाओं हुए इसके बाद 1991 और 1996 में हुए चुनाओं में बीजेपी ने यहां जीत दर्ज की थी और यह पहली बार था जब बीजेपी ने अपनी जीत का परचम लहराया था फिर बारी आई बार हमें लोगसभा चुनाओं की जिसमें कॉंग्रेस की इस सीट पर वापसी हुई 1999 के चुनाओं में कॉंग्रेस प्रत्यासी नेपाल चंदरदास ने बीजेपी प्रत्यासी स्वप्न कुमारदास को 10,468 मतों से हराया अगले ही साल फिर से हुए लोगसभा चुनाओं में नेपाल चंदरदास ने अपनी सीट बचाय रखी इस बार उन्होंने बीजेपी प्रत्यासी को 42,269 वोटों से हराया 2004 में हुए 14 में लोकस्वा चुनाओं में कॉंग्रेस प्रत्यासी ललित मोहन ने बीजेपी प्रत्यासी को रिकॉर्ड 91,948 मतों से हराया 2009 के चुनाओं में ललित मोहन ने फिर से जीत दर्ज की इस बार उन्होंने AIUDF प्रत्यासी राजेस मल्लाह को 89 मतों से हराया आपको बता दे कि असम में कुल 126 विधानसवा सीटे हैं जिसमें से करीमगंज लोकसवा सीट में कुल 8 विधानसवा सीट हैं जिन में 4 पर AIUDF, 2 पर कॉंग्रेस और 2 पर BJP काबीज है आपको बता दे कि राधेस्याम विष्वास यहां के वर्तमान सांसद हैं जो की इंटर तक ही पढ़ाई किये हुए हैं सुलोही लोकसवा चुनाव में AIUDF प्रत्यासी ने BJP उमिद्वार कृष्णादास को रिकॉर्ड 1,294 मतों के भारी भर कमंतर से हराया था राधेस्याम विष्वास की संसद मुपस्थिती 88% से जादा रही है उन्होंने अब तक 224 सवाल पूछे हैं जबकि 66-200 में हिस्सा लिया है उन्होंने अपनी संसद निधी में से 14,6 लाक रुपे अब तक खर्च की हैं धन्यवाद